Hello everyone, champaran study point में एक बार आपका फिर स्वागत है। मिलते हैं, सॉरी, मिले हैं नए टॉपिक के साथ, बौद्ध धर्म। इसके पहले हमने कंप्लीट कराया है जैन धर्म और उसके पहले का जो भी इतिहास है प्राचीन भारत का, सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता, उसको जानने के जो स्रोत हैं, फिर कैसे पढ़ना है, ये सभी वीडियोस कंप्लीट हो चुके हैं। आप हमारे प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। और मैं फिर बता रही हूँ कि कभी भी इतिहास पढ़ें, क्रम से पढ़ें, शुरू से पढ़ें, बीच बीच के उठा के ना पढ़ें, क्योंकि शुरू से पढ़ने से ही ये पता चलता है कि इतिहास कहाँ से प्रारंभ होता है, किन स्रोतों से हमें जानकारी मिलती है और कौन-कौन से शासक होते हैं। शुरू से लेकर लास्ट तक पढ़ें, सीक्वेंस में पढ़ें, तभी अच्छे से समझ में आएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले, बौद्ध धर्म के बारे में जानने से पहले सबसे पहले बा-, सबसे पहली बात कि यदि चैनल पे नए हैं, यानी कि वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो का हर नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। तो बढ़ते हैं आगे टॉपिक में बौद्ध धर्म के साथ। तो आज हम पढ़ेंगे बौद्ध धर्म। देखिए, बौद्ध धर्म बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि वैदिक सभ्यताओं में जो कर्मकांड, जो जटिलताएं प्रचलित हो चुकी थी, उन्हीं को दबाने के लिए, उन्हीं का नाश करने के लिए बौद्ध धर्म और जैन धर्म जैसे धार्मिक आंदोलन हुए, उनका उदय हुआ। तो किसी भी एग्जाम के दृष्टिकोण से, वो upsc हो, pcs हो या वनडे एग्जाम हो, एक दो प्रश्न देखने को मिल ही जाते हैं। वो upsc और pcs में तो स्टेटमेंट में देखने को मिलता है, यानी कि एक क्वेश्चन के थ्रू आपके पूरे चैप्टर के नॉलेज को चेक कर लिया जाता है कि आप इस चैप्टर को कितने अच्छे से तैयार किए हैं। एक ही क्वेश्चन में ऐसे स्टेटमेंट दिए जाएंगे तीन चार कि पूरा चैप्टर लगभग उसी से आपका चेक कर लिया जाएगा। तो इसलिए इसको डिटेल में पढ़ेंगे पूरे कॉन्सेप्ट के साथ, सिर्फ फैक्ट्स नहीं रटना है कि बौद्ध, जो बौद्ध धर्म के gautm budhh थे, उनका जन्म कहाँ हुआ, उनकी माता कौन थी, कहाँ पैदा हुए, कहाँ मृत्यु हुई, बस ये फैक्ट्स नहीं रटना है, कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ना है। उदय धर्म का उदय क्यों हुआ, ये तो हम पहले ही देख चुके हैं जैन धर्म में कि आखिर इन आंदोलनों का कारण क्या था, क्यों ये आंदोलन हुए और क्यों ये धर्म इतने ज-, इतने जल्दी इससे लोग प्रभावित हुए कि ये देश नहीं विदेशों तक आज फैल गए। तो पढ़ते हैं बौद्ध धर्म के बारे में। सोलह वर्ष की अवस्था में सिद्धार्थ का विवाह शाक्य के कुल की कन्या यशोधरा से हुआ। सिद्धार्थ से यशोधरा को एक पुत्र हुआ जिसका नाम था राहुल। gautm budhh के जीवन संबंधी चार दृश्य अत्यंत प्रसिद्ध हैं जिन्हें देखकर उनके मन में वैराग्य की भावना उठी। तो ये चार दृश्य कूट में देकर क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, इनको क्रम से लगाने के लिए कि क्या थे ये चार। तो पहले gautm budhh एक वृद्ध व्यक्ति को देखते हैं, फिर देखते हैं एक बीमार व्यक्ति को, वृद्ध होने के बाद वो बीमार होता है, फिर देखते हैं मृत व्यक्ति, उसके बाद उसकी मृत्यु हो जाती है, और फिर देखते हैं एक सन्यासी जो प्रसन्न मुद्रा में होता है, उसे किसी प्रकार की चिंता नहीं होती है, वो प्रसन्न मुद्रा में होता है, वो सन्यासी होता है, वैरागी होता है। तो यही चार लोगों को देखकर उनके मन में भी वैराग्य की भावना उठी।
तो इनको सीक्वेंस में लगाना है, इनको इनका जो क्रम है उल्टा पुल्टा दे सकता है एग्जाम में, इनको आपको सीक्वेंस में लगाना है। तो पहले, पहला वृद्ध व्यक्ति, तो एकदम सिंपल सा लॉजिक है, पहले कोई बूढ़ा होता है, फिर बीमार होता है, फिर मरता है, और फिर एक सन्यासी है जो प्रसन्न मुद्रा में रहता है, इन सभी चीज़ों से दूर रहता है, यानी कि सभी संसारिक सुख दुख से दूर रहता है। सिद्धार्थ ने उनतीस वर्ष की अवस्था में सांसारिक समस्याओं से व्यथित होकर गृह त्याग दिया, यानी कि यही सब समस्या देखकर उनतीस वर्ष की अवस्था में उन्होंने घर को छोड़ दिया। इसके पहले हमने देखा था जैन धर्म में जब हमने महावीर को पढ़ा था, उन्होंने तीस वर्ष की अवस्था में घर को छोड़ा था और बारह वर्ष की अवस्था में सॉरी बारह वर्ष तपस्या करने के बाद उनको कैवल्य की प्राप्ति हुई थी, तो बयालीस वर्ष की अवस्था में हुई थी। इसको बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। तो यानी कि जो उन्होंने घर का त्याग किया, गृह त्याग किया, उसे ही महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। शब्द पे गौर कीजिएगा, छोटे-छोटे शब्दों के बड़े-बड़े अर्थ हैं और ये एग्जाम में बहुत फंसाते हैं आपको। बुद्ध सर्वप्रथम अनुप्रिय नामक अनुप्रिय नामक आम्र उद्यान में कुछ दिन तक रुके। वैशाली के समीप उनकी मुलाकात सांख्य दर्शन के दार्शनिक आचार्य अलार कलाम तथा राजगृह के समीप धर्माचार्य रुद्रक रामपुत्र से हुई। यह दोनों बुद्ध के प्रारंभिक गुरु थे, यानी कि यही दो गुरु थे जिनसे शुरू में ही gautm budhh की मुलाकात होती है। छह वर्ष तक अथक परिश्रम करने के बाद, यानी कि घोर तपस्या के बाद पैंतीस वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा की एक रात पीपल बोधि वृक्ष, पीपल को बोधि वृक्ष भी कहा जाता है, वृक्ष के नीचे निरंजना यानी कि पुनपुन नदी के तट पर सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्त हुआ। इसी दिन से वे तथागत हो गए। ज्ञान की प्राप्ति के बाद गौतम gautm budhh के नाम से प्रसिद्ध हुए। यानी कि पहले इनका नाम सिद्धार्थ था, ज्ञान प्राप्ति के बाद ही ये gautm budhh के नाम से प्रसिद्ध हुए हुए। इनको ज्ञान प्राप्त हुई पीपल यानी बोधि वृक्ष के नीचे और छह वर्षों तक इन्होंने तपस्या किया। महावीर स्वामी ने तो बारह वर्षों तक किया था और पैंतीस वर्ष की आयु में इन्हें मिल गया कैवल्य। बुद्ध और मार। गौतम ज्ञान की प्राप्ति के लिए गया बिहार में निरंजना नदी के तट पर पीपल वृक्ष बोधि वृक्ष के नीचे दृढ़ निश्चय के साथ अपनी समाधि लगाई। ज्ञान प्राप्ति न होने तक समाधि भंग नहीं करेंगे। तभी मार यानी कि कामदेव, कामदेव को मार कहा जाता है, के नेतृत्व में अनेक पैशाचिक तृष्णाओं ने उनकी समाधि भंग करने की चेष्टा की, किंतु gautm budhh ने निश्चल और अडिग रहे। अठारहवें दिन उन्हें ज्ञान बोधि प्राप्त हुआ और वे बुद्ध कहलाए। देखिए बोधि का अर्थ होता है ज्ञान। अब देखते हैं gautm budhh का जीवन परिचय, कैसा था इनका जीवन, कौन कौन था इनके जीवन में। तो सबसे पहले इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व हुआ था।
जन्म स्थान लुम्बिनी जो नेपाल में है। बचपन का नाम इनका था सिद्धार्थ और गोत्री अभिधान गौतम। पिता का नाम था शुद्धोदन, कपिल वस्तु के शाक्यगढ़ के प्रधान थे ये, देखेंगे हम सोलह महाजनपद में। माता का नाम था माया देवी अथवा महामाया, कोलिय गणराज्य की कन्या थी। पालन पोषण मौसी प्रजापति गौतमी ने किया था, क्योंकि इनकी माँ की मृत्यु हो गई थी इनके जन्म के पश्चात। पत्नी का नाम था यशोधरा, अन्य नाम था गोपा, बिंबा, भद्रकच्छा। देखिए इनकी पत्नी का यशोधरा के अलावा तीन नाम मिलता है। पुत्र का नाम था राहुल, घोड़े का नाम था कंधक, सारथी का नाम था चाड़ और मृत्यु इनकी हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व मल्ल की राजधानी कुशीनगर में। कुशीनगर जो अभी उत्तर प्रदेश में है। बुद्ध के जीवन से संबंधित कुछ प्रतीक हैं बौद्ध धर्म के, देखते हैं उनको। जन्म, जन्म का प्रतीक कमल व सांड से माना जाता है और गृह त्याग का इनका प्रतीक है घोड़ा, घोड़े पर ही चढ़कर ये आए थे घर से। ज्ञान पीपल, यानी कि पीपल के नीचे इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था, तो ज्ञान का जो प्रतीक है पीपल यानी बोधि वृक्ष है। देखिए इनके, इनका जो प्रतीक है जैसे हमने दिया है ऐसे ही उल्टा करके ये आता है मिलान करने के लिए ऐसे, तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा। और ये सिर्फ लॉजिक पे है, इसमें कुछ याद करने, करने वाला नहीं है। गृह त्याग, इससे घोड़ा सामान्य सी बात है, घोड़े से ही घर से निकले होंगे, घोड़े पर चढ़ के। ज्ञान यानी कि पीपल के वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था, तो उसका जो चिन्ह होगा वो पीपल ही होगा, बोधि वृक्ष। निर्वाण पद चिन्ह। मृत्यु महा, मृत्यु को महापरिनिर्वाण भी कहा जाता है। स्तूप यानी कि स्तूप बनाए गए, उनके, उनसे जुड़ी चीजें रखी गई, तो वो मृत्यु का प्रतीक है उनके। फिर देखते हैं धर्म चक्र प्रवर्तन क्या था। उरुवेला वर्तमान बोध गया से बुद्ध सारनाथ ऋषिपत्तनम या मृगदाव आए, सारनाथ जो बनारस के पास है। यहाँ पर पांच ब्राह्मण सन्यासियों को अपना प्रथम उपदेश दिया, जिसे बुद्ध बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। यानी कि जब उन्हें ज्ञान प्राप्त हो गया तो वो उन्होंने पांच सन्यासियों को सबसे पहले जो उपदेश दिया उसी को धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हैं। बुद्ध ने सर्वप्रथम तपस्सु एवं भल्लिक नामक दो शूद्रों को बौद्ध धर्म का अनुयायी बनाया। यानी कि इनके जो संघ में, जो संघ था उसमें जाति प्रथा जैसी कोई चीज़ नहीं थी। इन्होंने सबसे पहले शूद्रों को ही बौद्ध धर्म का अनुयायी बनाया। बुद्ध के राजगिरी पहुंचने पर बिंबिसार ने उनका स्वागत किया। बिंबिसार वहां का राजा था। वेणुवन विहार दान में दिया। राजगीर में ही सारिपुत्र, महामोदगलायन, उपाली, अभय आदि इनके शिष्य बने। ज्ञान प्राप्ति के आठवें वर्ष वैशाली के लिच्छवियों ने बुद्ध को वैशाली आमंत्रित किया तथा कुटाग्रशाला नामक विहार दान में दिया।
अपने शिष्य आनंद के कहने पर बुद्ध ने वैशाली में महिलाओं को संघ में प्रवेश की अनुमति दी। प्रजापति गौतमी पहली भिक्षुणी थी। देखिए, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसके कहने पर बुद्ध ने महिलाओं को संघ में प्रवेश करने की अनुमति दी, क्योंकि महिलाओं को अनुमति नहीं थी संघ में प्रवेश करने की, तो इनके शिष्य थे आनंद, उनके कहने पर, और जो प्रजापति गौतमी इनकी मौसी ही थी, उन्हीं वही सबसे पहली भिक्षुणी बनी थी। कौशाम्बी का शासक उदायन बौद्ध भिक्षु पिंडोला भारद्वाज के प्रभाव से बौद्ध बन गया तथा घोषिताराम बिहार संघ को प्रदान किया। ज्ञान प्राप्ति के बीसवें वर्ष बाद बुद्ध श्रावस्ती पहुंचे तथा वहां अंगुली माल नामक डाकू को अपना शिष्य बनाया। हम पढ़ चौथे या पांचवें क्लास की किताब में ये कथा है अंगुलीमाल डाकू की, आपने पढ़ा ही होगा। अब नोट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नोट, बुद्ध ने अपने जीवन के सर्वाधिक उपदेश कौशल राज्य की राजधानी श्रावस्ती में दिए थे। कौशल राज्य हम देखेंगे महाजनपद में, जिसकी राजधानी थी श्रावस्ती। उन्होंने अंतिम उपदेश कुशीनगर में सुभद्र को दिया था। मगध को उन्होंने अपना प्रचार केंद्र बनाया था। तो इनका जो प्रचार केंद्र था वो मगध था, जो बिहार में है, और सुभद्र को इन्होंने अपना अंतिम उपदेश दिया था। महापरिनिर्वाण, महात्मा बुद्ध अपने जीवन के अंतिम पड़ाव में हिरण्यवती नदी के तट पर अपने शिष्य चंद, चुंद कहीं कहीं देखने को मिलता है, चुंद के यहाँ सुकर माधव भोज्य सामग्री खाई, ये एक भोज्य सामग्री है, और अतिसार रोग से पीड़ित हो गए। यहीं पर चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई। यानी कि ये अचानक इनकी अकाल मृत्यु नहीं हुई थी, ये अतिसार रोग से पीड़ित हुए थे अपने शिष्य के यहाँ भोजन करने के बाद। उसके बाद इनकी मृत्यु हुई थी अस्सी वर्ष की उम्र में, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। इसे बौद्ध परंपरा में महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। मृत्यु के पूर्व कुशीनारा के परिवाजक सुभद्र को उन्होंने अपना अंतिम उपदेश दिया। इसके पहले भी बताया गया सुभद्र को उन्होंने अपना अंतिम उपदेश दिया था। महापरिनिर्वाण के बाद बुद्ध के अस्थि अवशेष को आठ जगह मगध, वैशाली, कपिलवस्तु, अलक्कप, रामग्राम, पावा, कुशीनारा और वेथाद्वीप भेजा गया। इन्हीं आठ क्षेत्रों में स्तूप बनाए गए। ये सभी जगह हम पढ़ेंगे सोलह महाजनपद में। अब बौद्ध धर्म की शिक्षाएं और सिद्धांत क्या थे? तो बुद्ध ने आम जनता की भाषा पाली में उपदेश दिए। उनके अनुसार सृष्टि दुखमय, क्षणिक एवं आत्मविहीन है। यानी कि ये जो सृष्टि है वो क्षणिक है, हमेशा के लिए नहीं है, और दुखमय है, दुख देने वाली है। ईश्वर और अपौरुषेय वेद की सत्ता को अस्वीकार करते हैं, जैसे जैन धर्म में भी अस्वीकार किया गया है ईश्वर और वेद को। बुद्ध ने जन्म आधारित वर्ण व्यवस्था को अस्वीकार किया। उन्होंने प्रतीत्य समुत्पाद को संपूर्ण जगत पर लागू किया।
महात्मा बुद्ध के अनुसार एक वस्तु के विनाश के पश्चात दूसरे की उत्पत्ति होती है। प्रत्येक घटना के पीछे कार्य कारण का संबंध होता है, यानी कि कोई भी घटना होती है उसके पीछे एक कारण जरूर होता है और एक कार्य भी जरूर होता है और उन दोनों का संबंध होता है। कार्य कारण का यही सिद्धांत प्रतीत्य समुत्पाद के नाम से जाना जाता था, यानी कि ये जो शब्द आप देख रहे हैं ये कार्य और कारण के संबंध से संबंधित है। यानी कि अगर सिंपल भाषा में पूछा जाए कि प्रतीत्य समुत्पाद क्या है तो कार्य कारण का संबंध है, यानी कि हर घटना के पीछे कार्य कारण का एक संबंध होता है। बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त करने को कहा, अर्थात इच्छाओं तृष्णाओं से छुटकारा, यानी कि जब निर्वाण प्राप्ति हो जाती है तो इच्छाओं से छुटकारा मिल जाती है, तृष्णाओं से छुटकारा मिल जाती है, यानी कि लालच तृष्णा जो भी हमारी इच्छा है, सपने हैं, उनसे छुटकारा मिल जाता है, जिससे जन्म मरण के बंधन से मुक्ति मिले। निर्वाण का अर्थ है दीपक का बुझ जाना। देखिए इन्होंने निर्वाण का अर्थ बताया है दीपक का बुझ जाना, अर्थात जीवन मरण के चक्र से मुक्त हो जाना। बुद्ध ने मध्यमा मध्यमा प्रतिपदा का उपदेश दिया है। फिर देखते हैं बौद्ध के त्रिरत्न क्या हैं, बुद्ध, धम्म और संघ, यही है बौद्ध के त्रिरत्न। और फिर तीन रत्न हैं और चार आर्य सत्य हैं, दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध और दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। देखिए इन्हें याद करना बहुत ही आसान है। पहला दुख, फिर दुख समुदाय, फिर दुख निरोध और दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। देखिए सब दुख से ही संबंधित है। चार आर्य सत्य हैं इनके और त्रिरत्न है बुद्ध, धम्म और संघ। धम्म यानी कि धर्म, बुद्ध और संघ जो उनका संघ था। फिर बुद्ध ने अष्टांगिक मार्ग भी दिए हैं, जिसमें पहला है सम्यक दृष्टि, वस्तु के वास्तविक स्वरूप की समझ, यानी कि जो भी वस्तु है उसके वास्तविक स्वरूप को समझो। सम्यक संकल्प, लोभ, द्वेष व हिंसा से मुक्त विचार, यानी कि आपके विचार में लालच, द्वेष, हिंसा, द्वेष का मतलब है किसी के प्रति अच्छे विचार न रखना, ऐसा कोई विचार न हो आपके मन में। सम्यक वाक, अप्रिय वचनों को त्याग। सम्यक क्रमांत, सत्कर्मों का अनुसरण। सम्यक आजीव, सदाचार युक्त आजीविका, जिसमें सदाचार हो, जो आजीविका है आपका उसमें वो आचार से संबंधित हो। सम्यक व्यायाम यानी कि मानसिक शारीरिक स्वास्थ्य। सम्यक स्मृति का मतलब है सात्विक भाव हो। सम्यक समाधि का मतलब है एकाग्रता हो। देखिए ये जो भी अष्टांगिक मार्ग हैं ये कठिन नहीं है, ये सिर्फ अपने पे नियंत्रण करने की चीज़ है, इसमें कोई जटिलता नहीं है, कोई कर्मकांड नहीं है। और वास्तव में यदि कोई भी इंसान इतने इतने विचारों को फॉलो करता है, यानी कि वो अपने में ना सुधार करता है, तो वो सच में उसका जीवन बदल सकता है।
बुद्ध के अनुसार अष्टांगिक मार्गों का पालन करने के उपरांत मनुष्य की भव तृष्णा नष्ट हो जाती है और उसे निर्वाण प्राप्त हो जाता है। यानी कि बुद्ध ने बताया कि ये अष्टांग अष्टांगिक मार्ग को अगर आप मार्गों का आप पालन करते हैं तो आपकी भव तृष्णा यानी कि जो भी आपकी लालच है, इच्छा है, सब खत्म हो जाएगी और आप निर्वाण प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि आपको जीवन मरण के जो चक्र है उससे मुक्ति मिल सकती है, मोक्ष प्राप्त हो सकती है। फिर इन्होंने दस सील बताए हैं। बौद्ध धर्म में निर्वाण प्राप्ति के लिए सदाचार तथा नैतिक जीवन पर अत्यधिक बल दिया है। दस शीलों का अनुशीलन नैतिक जीवन का आधार है। इन दस शीलों को शिक्षा पद भी कहा गया है। और ये दस शील हैं अहिंसा, हिंसा न करना, सत्य सदा सत्य बोलना, अस्तेय चोरी न करना, ये हमने जैन धर्म में भी देखा था। अपरिग्रह, किसी प्रकार की संपत्ति न रखना, यानी कि संपत्ति इकट्ठा न करना और बहुत ज़्यादा संपत्ति न रखना, मद्य सेवन न करना, यानी शराब न पीना, असमय भोजन न करना, भोजन समय से करना, सुखप्रद बिस्तर पर न सोना, यानी कि जो सुख देने वाले बिस्तर है, मोटे मोटे गद्दे हैं उस पर न सोना, आभूषणों का त्याग, यानी कि गहनों का त्याग, स्त्रियों से दूर रहना, यानी कि ब्रह्मचर्य, अपनी इंद्रियों को अपने वश में करना, व्यभिचार से दूर रहना, किसी के प्रति जो बुरे विचार हैं उससे दूर रहना। गृहस्थों के लिए केवल पांच सील तथा भिक्षुओं के लिए दस सील मानना अनिवार्य था। इसमें जो पांच सील हैं वो गृहस्थों के लिए और जो भिक्षु होते थे, जो भिक्षुणियाँ होती थी संघ में, उनके लिए दसों सील अनिवार्य था मानना। फिर दर्शन देखते हैं बुद्ध के अनिश्वरवाद, यानी ईश्वर सत्ता में विश्वास नहीं, शून्यतावाद, संसार की समस्त वस्तुएं या पदार्थ सत्ताहीन है, यानी कि संसार की जो भी वस्तुएं हैं उनकी कोई सत्ता नहीं है, वो क्षणिक है। अनात्मवाद, यानी कि आत्मचेतना पर सर्वाधिक बल। क्षणिकवाद, यदि संसार में कोई भी चीज स्थिर नहीं है। बुद्ध के जन्म के पूर्व अन्य धार्मिक आंदोलन थे। कुछ अन्य धार्मिक आंदोलन थे जो बुद्ध के जन्म के पूर्व में थे। आजीविक संप्रदाय, भाग्यवादी, मक्खली गोसाल इसके संस्थापक थे। घोर अक्रियावादी, ये पूरद कश्यप थे। देखिए इनसे कुछ ज़्यादा सवाल नहीं पूछे जाते हैं, ज़्यादातर वन लाइनर फैक्ट्स पूछ लिए जाते हैं वनडे एग्जामों में, जैसे N T P C, S S C और एम टी एस जैसे वनडे एग्जाम होते हैं, उनमें कुछ पूछ लिए जाते हैं कि इस संप्रदाय के संस्थापक कौन थे। संस्थापक तक ही सीमित होता है, इससे कुछ ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं डिटेल में जाके, इनकी गहराइयों में जाके। उच्छेवादी जो भौतिकवादी थे वो अजीत केसकंबली थे इनके संस्थापक। नित्यवादी थे उसके पकुत कच्चायन थे। और संदेहवादी, अज्ञेयवादी, अनिश्चयवादी थे उसके संस्थापक थे संजय वेलदुपुत। फिर बौद्ध संघ की कार्यप्रणाली कैसी थी, तो संघ में प्रविष्ट होने को उपसंपदा कहा जाता था। संघ की सदस्यता लेने वाले को श्रमण का दर्जा मिलता था और दस वर्षों के बाद जब उसकी योग्यता स्वीकृत हो जाती थी तब उसे भिक्षु का दर्जा मिल जाता था। यानी कि भिक्षु बनने के लिए दस साल तक वेट करना पड़ता था, दस साल संघ में रहने के बाद ही भिक्षु का दर्जा मिलता था। संघ में अल्पवयस्क, चोर, हत्यारा, ऋणी व्यक्ति, दास तथा रोगी व्यक्ति का प्रवेश वर्जित था।
बौद्ध संघ की संरचना गणतंत्र प्रणाली पर आधारित थी, यानी कि बौद्ध संघ की जो संरचना थी, यानी कि ऐसा नहीं है कि gautm budhh हैं तो उनके मृत्यु के बाद उनका पुत्र ही संघ का अध्यक्ष बनेगा या जो मुख्य, मुखिया कहिए वो बनेगा। ये गणतंत्र गणतांत्रिक प्रणाली थी इसमें। बौद्ध संघ का दरवाजा हर जातियों के लिए खुला था, अतः बौद्ध धर्म ने वर्ण व्यवस्था एवं जाति प्रथा का विरोध किया। संघ की सभा में प्रस्ताव यानी कि नति का पाठ होता था। प्रस्ताव पाठ को अनुसावन कहा जाता था। देखिए ये जो कॉमा वाले जो शब्द हैं छोटे छोटे, मैंने पहले ही बताया इनका अर्थ बहुत ही बड़ा है। इन शब्दों पे आप ज़्यादा ध्यान दीजिएगा क्योंकि इन शब्द से सीधे क्वेश्चन बनाए जाते हैं कि जैसे अनुसावन है तो अनुसावन किससे संबंधित है, सीधे पूछा जाएगा। तो प्रस्ताव पाठ को अनुसावन कहा जाता था। सभा की वैध कार्रवाई के लिए न्यूनतम संख्या कोरम बीस थी, यानी कि सभा में कोरम का बीस थी का मतलब है सभा में तभी कार्रवाई हो, कार्रवाई होती थी जब कम से कम बीस सदस्य वहां उपस्थित हों। प्रत्येक पंद्रहवें दिन पूर्णिमा या अमावस्या को सायं उपोसथ नामक सभा होती थी जिसमें पातिमोक्ष का पाठ किया जाता था। पातिमोक्ष विनय पिटक की मठ संबंधी सूची है। विनय पिटक एक ग्रंथ है, साहित्य है बौद्ध धर्म का, जिसमें 226 प्रकार के अपराधों और उनके प्रायश्चित करने की सूची दी गई। इसमें जो अपराध होते थे उनको प्रायश्चित करने की सूची दी गई थी विनय पिटक में। इस सभा में प्रत्येक सदस्य इसके माध्यम से स्वयं नियमों का उल्लंघन को स्वीकार करता था। गंभीर अपराध व वयस्कों एवं वृद्धों की समिति विचार करती थी और सदस्यों को प्रायश्चित करने या संघ से निकालने की आज्ञा देती थी। यानी कि जिस किसी ने भी कोई अपराध किया है वो स्वीकार करता था और समिति तय करती थी कि इनके साथ क्या करना है, क्या दंड देना है। वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा अपराध स्वीकारोक्ति समारोह पवरन कहलाता था। यानी कि वर्षा ऋतु के दौरान ये अपराध स्वीकार किए जाते थे और इसको पवरन कहा जाता था। बौद्धों के लिए महीने के चार दिन यानी अमावस्या, पूर्णिमा और दो चतुर्थी दिवस उपवास के दिन होते थे। यानी कि एक महीने में चार दिन ये उपवास रखते थे। पहला अमावस्या और दूसरा पूर्णिमा, जो महीने के लास्ट में होती है पूर्णिमा होती है, और महीने के जो पंद्रहवें दिन होती है वो अमावस्या होती है, और दो चतुर्थी यानी कि अमावस्या के पहले की एक चतुर्थी और अमावस्या के बाद यानी कि पूर्णिमा के पहले की एक चतुर्थी, दोनों यानी कि चार दिन ये उपवास रखते थे। बौद्धों का सबसे पवित्र एवं महत्वपूर्ण दिन त्यौहार वैशाख की पूर्णिमा है, जिसे बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। आज भी मनाया जाता है बुद्ध पूर्णिमा। इस दिन का अत्यधिक महत्व है, अत्यधिक महत्व है क्योंकि इसी दिन बुद्ध का जन्म, ज्ञान की प्राप्ति एवं महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई थी। देखिए कितना अच्छा संयोग है कि वैशाख की पूर्णिमा के दिन ही इनको निर्वाण की, ज्ञान की प्राप्ति सबसे पहले हुई। सबसे पहले तो बुद्ध का जन्म हुआ वैशाख की पूर्णिमा को, और उसी दिन, उसी मतलब वैशाख की पूर्णिमा को ही पैंतीस वर्ष की आयु में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, और फिर वैशाख की पूर्णिमा को ही अस्सी वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हुई, यानी कि महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई।
तो तीनों ही कार्य यानी कि जन्म, ज्ञान और मृत्यु तीनों वैशाख की पूर्णिमा को हुई है। बौद्ध धर्म के अनुयायी दो वर्गों में विभाजित थे, भिक्षु और भिक्षुणी एवं उपासक एवं उपासिकाएँ। भिक्षु भिक्षुणी यानी कि जो संघ में थे स्त्री पुरुष, उनको भिक्षु भिक्षु और भिक्षुणी कहा जाता था। और जो उपासक एवं उपासिकाएँ होते जो गृहस्थ जीवन को में रहकर बौद्ध धर्म में मानने वाले लोगों को उपासक एवं उपासिकाएँ कहा जाता था, जो स्त्री पुरुष होते थे। देखिए स्तूप क्या थे? स्तूप का शाब्दिक अर्थ है किसी वस्तु का ढेर। स्तूप का विकास संभवतः मिट्टी के ऐसे चबूतरे से हुआ है जिसका निर्माण मृतक के चिता के ऊपर अथवा मृतक की चुनी हुई अस्थियों को रखने के लिए किया जाता है। स्तूप को मुख्यतः चार भागों में बांटा जा सकता है। पहला शारीरिक स्तूप, इसमें बुद्ध के शरीर, धातु, केश और दंत आदि को रखा जाता था, यानी कि शरीर से संबंधित जो होते थे उनको रखा जाता था शारीरिक स्तूप में। फिर होते थे पारिभोगिक स्तूप, इससे महात्मा बुद्ध के द्वारा उपयोग की गई वस्तुओं जैसे भिक्षा पात्र, चीवर, संगाटी, पादुका आदि को रखा जाता था। पारिभोगिक यानी कि भोगिक से यानी कि उपभोग करने वाले वस्तु, और शारीरिक से यानी कि शरीर के किसी अंग। तो इसे आप याद रख सकते हैं लॉजिक से। उद्देशिका स्तूप, इसका संबंध बुद्ध के जीवन से जुड़ी घटनाओं की स्मृति से जुड़े स्थानों से था, यानी कि बुद्ध के जीवन से जुड़ी जो घटनाएँ हुई थी उसकी स्मृति से था। पूजार्थक स्तूप, इसका निर्माण बुद्ध की श्रद्धा से वशीभूत धनवान व्यक्तियों द्वारा तीर्थ स्थानों पर होता था, यानी कि कुछ धनवान व्यक्ति तो व्यक्ति थे जो अपने लिए पूजा के लिए निर्माण निर्माण करवाते थे पूजार्थक स्तूप। स्तूप के महत्वपूर्ण हिस्से, वेदिका, रेलिंग, इसका निर्माण स्तूप की सुरक्षा के लिए होता था। देखिए ये है वेदिका, ये जो आप देख रहे हैं ये है वेदिका जिसका निर्माण सुरक्षा के लिए किया गया है। मेधी कुर्सी व चबूतरा था जिस पर स्तूप का मुख्य हिस्सा आधारित होता था, यानी कि ये है मेधी और इसी पर स्तूप का ये है स्तूप पूरा ये मुख्य हिस्सा इसी पर आधारित है। तो पहला हुआ वेदिका, दूसरा हुआ मेधी, तीसरा अंड। ये स्तूप का अर्ध गोलाकार हिस्सा होता था, यानी कि ये जो गोलाकार हिस्सा आप देख रहे हैं ये है अंड, यहाँ लिखा हुआ है। और देखिए चौथा होता था हर्मिका, स्तूप के शिखर पर अस्थि की रक्षा के लिए। तो ये है हर्मिका, ये है हर्मिका, ये जो छतरी है इसकी रक्षा के लिए। और फिर छत्र होता था धार्मिक चिन्ह का प्रतीक, और ये है छत्र, तो ये है धार्मिक चिन्ह का प्रतीक होता था। फिर सोपान होता था मेधी पर चढ़ने उतरने की सीढ़ी, देखिए ये जो सीढ़ी है मेधी के ऊपर। और फिर ये पथ है और ये है प्रदक्षिणा, यहाँ लोग परिक्रमा करते थे, प्रदक्षिणा पथ है।
चैत्य क्षेत्र का शाब्दिक अर्थ होता है चित्ता संबंधी। एक चैत्य एक बौद्ध मंदिर है जिसमें एक स्तूप समाहित होता है। पूजार्थक स्तूप को चैत्य कहा जाता है, यानी कि जो पूजा करने वाले स्तूप होते हैं उन्हें चैत्य कहा जाता है। और विहार सुनने को मिलता है वो बौद्ध चैत्य के पास भिक्षुओं के रहने के लिए आवास बनाया जाता था। देखिए, चैत्य जो होता था उसमें पूजा किया जाता था बुद्ध की, और चैत्य के पास जो विहार बनाया जाता था उसमें भिक्षु निवास करते थे। तो चैत्य विहार में बस इतना सा ही अंतर है। चैत्यों के उपासना स्थल में परिवर्तित हो जाने के कारण उसके समीप ही विहार का निर्माण होने लगा। अब देखिए, चैत्य चैत्य जो थे वो उपासना स्थल में परिवर्तित होने लगे, वहाँ लोग उपासना करने लगे, इसलिए उसके बगल में ही विहार का निर्माण करवाया जाता था। फिर जो प्रसिद्ध बौद्ध स्थल हैं, महाबोधि मंदिर बिहार में है, द वाट थाई मंदिर, महापरिनिर्वाण मंदिर उत्तर प्रदेश में है, चौखंडी स्तूप है और धर्मराजिका स्तूप, धमेख स्तूप उत्तर प्रदेश में है, नामद्रोलिंग नियगमापा मोनेस्ट्री ये कर्नाटक में है। बौद्ध धर्म की सर्वाधिक महत्वपूर्ण दिन भारतीय कला एवं स्थापत्य के विकास में रही। सांची, भरहुत, अमरावती के स्तूप तथा अशोक के शिला स्तंभों, कार्ले की बौद्ध गुफाएँ, अजंता एलोरा, बाघ व बराबर की गुफाएँ इसकी सर्व सर्वश्रेष्ठ कृति है। देखिए, यहाँ बस हम एक बेसिक सा ओवरव्यू दे रहे हैं। इसको हम कला एवं संस्कृति में जो एक अलग ही विषय है उसमें इसको डिटेल से पढ़ेंगे कि सिंधु सभ्यता की कलाएँ क्या थी, वैदिक सभ्यता की क्या थी, जो धर्म से संबंधित थे, बौद्धिक बौद्ध धर्म, जैन धर्म, उनकी कला और संस्कृति क्या थी। फिर सम, मौर्य साम्राज्य जैसे मध्यकालीन भारत की कला और संस्कृति, इनका सब एक विषय है अलग से, उसे हम उसमें पढ़ेंगे। यहाँ सिर्फ एक ओवरव्यू दिया जा रहा है। बुद्ध के प्रथम मूर्ति संभवतः मथुरा कला में बनी थी। सर्वाधिक बुद्ध मूर्तियों का निर्माण गंधार शैली में हुआ है। देखिए, सबसे ज़्यादा जो बुद्ध मूर्तियाँ बनी है वो तो गंधार शैली में बनी है, लेकिन जो पहली मूर्ति बनी थी वो मथुरा कला में बनी थी। अब चार बौद्ध संगीतियाँ होती है। जैन धर्म में तो हमने दो ही देखा था, इसमें चार बौद्ध संगीतियाँ होती हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि कहाँ होती है, किसके समय होती है और क्या होता है इस बौद्ध संगीति में कार्य। तो प्रथम जो संगीति हुई थी राजगृह हुई थी, सप्तपर्णी गुफा में, राजगीर में, राजगृह चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, यानी कि उसी समय बुद्ध की मृत्यु भी हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, उसके बाद हुई थी। शासनकाल का जो अध्यक्ष थे अजातशत्रु महाकश्यप। कार्य जो हुआ था अजातशत्रु, ये अजातशत्रु के शासनकाल में हुई थी, यानी कि वहाँ के राजा थे उस उस टाइम में, मतलब राजा थे अजातशत्रु और अध्यक्ष थे महाकश्यप।
उपदेश सूत पिटक तथा विनय पिटक में अलग अलग संकलित हुआ, यानी कि जो बुद्ध का उपदेश था वो सूत पिटक में और विनय पिटक में अलग अलग संकलित किया गया। द्वितीय जो द्वितीय जो संगीति हुई बौद्ध संगीति, वो वैशाली में हुई, ये भी बिहार में हुई। तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व। आप देख रहे हैं ये याद करना बहुत ही आसान है, चार सौ तिरासी से सीधे सौ साल बाद यानी कि तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई। कालाशोक यहाँ का राजा था इस टाइम, और सुबुकामी यानी कि साबक मीर भी कहीं कहीं देखने को मिलता है, ये अध्यक्ष थे। मतभेद के कारण बौद्ध संघ अस्थावीर एवं महासंघिक में विभाजित हो गया, यानी कि दो संघ में विभाजित हो गया ये जैन धर्म की तरह। तृतीय जो बौद्ध संगीति हुई वो पाटलिपुत्र में हुई, फिर बिहार में ही होती है दो सौ पचास ईसा पूर्व, ये अशोक के शासनकाल में हुई थी। और इसके जो अध्यक्ष थे वो मोगली मोगली पुत्तिस थे। अभिधम्म पिटक, तीसरा पिटक का संकलन हुआ। देखिए दो पिटक का संकलन जो हुआ था वो पहले बौद्ध संगीति में हुआ था, सुत्त पिटक और विनय पिटक। और अभिधम्म पिटक का जो संकलन हुआ वो तीसरी बौद्ध बुद्ध संगीति में हुआ। तो देखिए कितना बढ़िया लॉजिक है कि दो पिटक का तो फर्स्ट में हो गया संगीति में, और तीसरा जो है, तीसरा पिटक अभिधम्म पिटक, उसका जो संकलन हुआ वो तीसरे बौद्ध संगीति में हुआ। तो लॉजिक से याद रखिएगा, तीसरे पिटक की रच का संकलन तृतीय बौद्ध संगीति में। चतुर्थ का जो हुआ कुंडलवन कश्मीर में हुआ, कुंडलवन कश्मीर में है, वहाँ हुई ये बौद्ध संगीति चतुर्थ, ईसा के प्रथम शताब्दी में, यानी कि फर्स्ट शताब्दी पहली ईस्वी में। और वहाँ के जो शासक थे कनिष्क, ये कुषाण शासक थे। जब मौर्य साम्राज्य का पतन हो गया तो देसी और विदेशी शासक आए वहाँ पर राज करने मौर्योत्तर काल में, उसी में थे कनिष्क कुषाण शासक। और इसके जो अध्यक्ष थे वो वसुमित्र थे। और हीनयान महायान संप्रदाय में विभाजन हो गया। तो देखिए दूसरे में भी विभाजन होता है और चौथे में भी विभाजन होता है। लॉजिक यही है कि प्रथम में दो पिटक की रच, रचना होती है, संकलन होता है, सुत्त पिटक विनय पिटक, और दूसरे में मतभेद के कारण विभाजन होता है और चौथे में भी विभाजन होता है, और तृतीय में अभिधम्म पिटक की रचना होती है, तीसरे तीसरा जो साहित्य है उसका संकलन होता है। तो बहुत ही आसान है याद करना। दो में मतभेद और विभाजन होता है पहले और चौथे में, सॉरी द्वितीय और चौथे में विभाजन होता है और प्रथम और तृतीय में संकलन होता है साहित्य का। अब देखिए हीनयान और महायान में अंतर क्या है। तो हीनयान के प्रमुख संप्रदाय हैं वैभाषिक तथा सौतांत्रिक, स्थावीरवादी, सर्वास्तिवादी तथा समितीय हीनयान के अन्य उप संप्रदाय हैं। अब ये भी, इसके भी उप संप्रदाय हैं। बौद्ध धर्म के अंतर्गत सर्वास्तिवादियों की मान्यता थी कि फिनोमिना के अवयव पूर्णता क्षणिक नहीं है, अपितु अव्यक्त रूप में सदैव विद्यमान रहते हैं। महायान बौद्ध संप्रदाय के दो मुख्य भाग हैं, शून्यवाद या माध्यमिक एवं विज्ञानवाद या योगाचार।
हीनयान में बुद्ध महापुरुष के रूप में है, जबकि महायान में देवता के रूप में स्थापित हो गए। देखिए, हीनयान वाले मानते हैं कि बुद्ध महापुरुष हैं, लेकिन जो महायान वाले हैं वो कहते हैं कि ये देवता के रूप में है। हीनयान में बुद्ध का प्रतीकों के रूप में दर्शाया गया है, जबकि महायान में मूर्ति पूजा शुरू हो गई। देखिए, हीनयान संप्रदाय वाले जो हैं वो उन्होंने बुद्ध को प्रतीकों के रूप में दर्शाया है, लेकिन महायान वाले मूर्ति पूजा कर रहे हैं बुद्ध की मूर्ति बनाकर। और सबसे पहली मूर्ति देख रहे हैं आप मथुरा कला में बन रही है, और सबसे ज़्यादा जो मूर्ति बनी वो गंधार कला में बन रही है। हीनयान स्वयं के प्रयत्नों पर बल देता है, जबकि महायान गुणों के स्थानांतरण पर बल देता है। हीनयान का आदर्श है अरहत पद की प्राप्ति, जबकि महायान में बोधिसत्व की परिकल्पना मौजूद है। बोधिसत्व क्या है? महायान का आदर्श बोधिसत्व है। बोधिसत्व करुणा के माने गए हैं, करुणा में माने गए हैं, जो समस्त प्राणियों को प्रबोध के मार्ग पर चलने में सहायता करने के लिए स्वयं की निर्वाण प्राप्ति विलंबित करते हैं। ये मानव अथवा पशु किसी रूप में भी हो सकते हैं। महायान का आदर्श बोधिसत्व अवलोकितेश्वर था, जिसे पद्मपाणि, अमिताभ, मंजूनाथ, मैत्रेय आदि नामों से भी जाना जाता है। कन्हेरी शैलकृत गुफा में ग्यारह सिरों के बोधिसत्व का अंकन मिलता है। फिर देखते हैं वज्रयान संप्रदाय क्या था। तो सातवीं आठवीं शताब्दी के आते आते बौद्ध धर्म के नियमों और परिवर्तन में और परिवर्तन आया। परिणाम स्वरूप वज्रयान संप्रदाय का उदय हुआ। इन संप्रदाय में के अनुयायी बुद्ध को अलौकिक शक्तियों वाले पुरुष मानते थे। इस संप्रदाय के सिद्धांत मंजूश्री मूलकल्प तथा गुह्य समाज नामक ग्रंथों में मिलते हैं। तो देखिए, ये दो ग्रंथ हैं, मंजूश्री मूलकल्प और गुह्य समाज। ये दो ग्रंथ हैं जिनमें इनका उल्लेख मिलता है। और वज्र वज्रयान संप्रदाय वाले जो हैं वो बुद्ध को एक महापुरुष मानते हैं, एक अलौकिक शक्ति वाला, जिनके पास बहुत ही शक्तियां हैं। इसमें तंत्र मंत्र पर बल दिया गया और बुद्ध को देवी तारा से जोड़ दिया गया। वज्रयान साधु गुह्य साधना का प्रयोग करने लगे और पंचमकार यानी कि मद्य, मांस, मैथुन, मत्स्य और मुद्रा की साधना करने लगे। वज्रयान संप्रदाय के अंतर्गत दसवीं शताब्दी में एक अन्य संप्रदाय कालचक्रयान अस्तित्व में आया। इसमें सर्वोच्च देवता श्री कालचक्र माना गया। यह संप्रदाय तिब्बत एवं चीन में विशेष रूप से प्रचलित हुआ। देखिए, लगातार बौद्ध जो धर्म है उसका खंडन हो रहा है, यानी कि खंडित हो रहा है, कई कई संप्रदाय में बढ़ रहा है। पहले संप्रदाय में बढ़ता है, फिर उप संप्रदाय में बढ़ता है। तो एक हीनयान, फिर महायान, फिर वज्रयान संप्रदाय में इनका विभाजन होता है। अब देखते हैं बौद्ध साहित्य कौन कौन से हैं। तो महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण के उपरांत आयोजित विभिन्न बौद्ध संगीतियों में संकलित किए गए त्रिपिटक संभवतः सर्वाधिक प्राचीन धर्म ग्रंथ हैं। यह त्रिपिटक सूत पिटक, विनय पिटक एवं अभिधम्म पिटक के नाम से जाने जाते हैं। तो पहला देखेंगे अब सूत पिटक क्या है। तो सुत्त का शाब्दिक अर्थ है धर्मोपदेश। सुत्त पिटक में बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का उल्लेख है। यह पिटक पांच निकायों में विभाजित है।
यानी कि ये जो पिटक लिखा गया सुत्त पिटक, इसके पांच खंड हैं और इसमें बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का उल्लेख है। तो इसके जो पांच निकाय हैं, पहला है दीर्घ निकाय, इसमें महात्मा बुद्ध के जीवन के आखिरी समय, अंतिम उपदेशों, मृत्यु तथा अत्यंष्टि का वर्णन है। दूसरा है मध्यम निकाय, इसमें महात्मा बुद्ध को कहीं साधारण मनुष्य तो कहीं अलौकिक शक्ति वाले देव के रूप में वर्णित किया गया है, यानी कि एक ही निकाय में दो तरह से वर्णित किया गया है बुद्ध को। फिर आता है संयुक्त निकाय, तीसरा निकाय है, गद्य एवं पद्य दोनों शैलियों में प्रयोग वाला यह निकाय अनेक संयुक्तों का संकलन मात्र है। इसमें मध्यम प्रतिपदा एवं अष्टांगिक मार्ग का उल्लेख मिलता है। अष्टांगिक मार्ग हमने शुरू में ही देखा था वीडियो के। चौथा आता है अंगुत्तर निकाय, इसमें महात्मा बुद्ध द्वारा भिक्षुओं को उपदेश में कही जाने वाली बातों का वर्णन है। इसमें छठी शताब्दी ईसा पूर्व के सोलह महाजनपदों का उल्लेख है। तो जब सोलह महाजनपद पढ़ेंगे तो हमें वहां भी पढ़ने को मिलता है कि बुद्ध के अंगुत्तर निकाय से हमें पता चलता है सोलह महाजनपदों का। तो फिर अंगुत्तर निकाय किसकी, किसका भाग है, तो वो सुत्त पिटक का भाग है। खुद्दक निकाय पांचवा है, आखिरी निकाय, भाषा व विषय शैली की दृष्टि से सभी निकायों से अलग लघु ग्रंथों के संकलन वाला यह निकाय अपने आप में स्वतंत्र एवं पूर्ण है। सुत्त पिटक की रचना आनंद ने की थी। आनंद ये वही हैं शिष्य बुद्ध के जिन्होंने महिलाओं को भिक्षुणी बनाने का बुद्ध से अनुरोध किया था। फिर आता है विनय पिटक, इसमें बौद्ध मठों में रहने वाले भिक्षु भिक्षुणियों के अनुशासन संबंधी नियम दिए गए हैं। यानी कि आपने देखा था दस साल बाद भिक्षु का सर्टिफिकेट यानी दिया जाता था उनको, सर्टिफिकेट मान लीजिए, तो उनका जो अनुशासन है उसके संबंध में क्या नियम थे वही दिया गया है विनय पिटक में। और देखिए सुत्त पिटक और विनय पिटक का जो संकलन हुआ था वो प्रथम बौद्ध संगीति में ही हो गया था, और तीसरे में तीसरा यानी कि अभिधम्म पिटक का हुआ था। तो बौद्ध संघ की कार्य प्रणाली की व्यवस्था भी इसी ग्रंथ में उल्लिखित है। यह सुत्त विभाग, खंदक तथा परिवार में विभक्त है। इसकी रचना उपाली ने की थी। तो वहाँ पांच निकाय में विभक्त था और यहाँ देखिए सुत्त विभाग, खंदक तथा परिवार मात्र तीन खंडों में विभाजित है विनय पिटक, और इसकी रचना उपाली ने की थी। उपाली इनके शिष्य थे। अभिधम्म पिटक तीसरा पिटक है जो तृतीय बौद्ध संगीति में इसका संकलन किया गया था। इसमें महात्मा बुद्ध के उपदेशों एवं सिद्धांतों तथा बौद्ध मतों की दार्शनिक व्याख्या की गई है। देखिए अभिधम्म पिटक यानी कि तीसरी बौद्ध संगीति, तो ती, ती, तीसरी बौद्ध संगीति किसने कराया था? दो सौ पचास ईसा पूर्व में वो अशोक ने कराया था, तो उसी में इसकी रचना हुई थी, यानी संकलन किया गया था इसका। एक मान्यता के अनुसार इस पिटक का संकलन अशोक के समय में संपन्न तृतीय बौद्ध संगीति में मोगली पुत्तिस ने किया था। मोगली पुस कौन, मोगली पुत्तिस कौन थे? ये अध्यक्ष थे उस टाइम।
त्रिपिटक के अतिरिक्त कुछ अन्य बौद्ध ग्रंथ पाली भाषा में लिखे गए हैं। यह है मिलिंद पन्हो। इससे ईसा की दो शताब्दियों के भारतीय जनजीवन के विषय में जानकारी मिलती है। इसमें यूनानी शासक मिनांडर एवं बौद्ध भिक्षु नागसेन के बीच बौद्ध मत पर वार्ता का वर्णन मिलता है, इसलिए इसे मिलिंद पन्हो का नाम दिया गया है। दीपवंश है सिंहल द्वीप, यानी कि श्रीलंका को सिंहल द्वीप कहा जाता था, के इतिहास पर प्रकाश डालने वाला चतुर्थ शताब्दी में ईसा में रचित यह पहला ग्रंथ है। यानी कि ये यह एक ऐसा ग्रंथ है, पहला ग्रंथ, जिससे श्रीलंका के इतिहास पर प्रकाश, श्रीलंका के इतिहास का वर्णन मिलता है दीपवंश में। फिर आता है महावंश। इस ग्रंथ में मगध के राजाओं की क्रमबद्ध सूची मिलती है। इसके रचयिता मदंत महानाम पांचवी छठी शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। फिर जातक कथाएं हैं, इससे बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं हैं या पाली भाषा में रचित है, यानी कि बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं भी प्रचलित हैं इस जातक कथा में। फिर महावस्तु है, यह विनय पिटक से संबंधित ग्रंथ है, विनय पिटक जिसकी रचना प्रथम बौद्ध संगीति में हुई थी। फिर महात्मा बुद्ध की प्रमुख मुद्राएं हैं, धर्मचक्र मुद्रा। बुद्ध की यह मुद्रा उनके जीवन काल के उन महत्वपूर्ण क्षणों के ऊपर केंद्रित है जब वे प्रबोधन के पश्चात सारनाथ के कुरंग उपवन में पहली बार धर्मोपदेश दे रहे थे। तो ये पहली मुद्रा है सारनाथ की। फिर आता है अभय मुद्रा। महात्मा बुद्ध की यह मुद्रा शांति, सुरक्षा, दयालुता एवं भय मुक्तता का प्रतीक है, यानी कि शांति, सुरक्षा, दयालुता, उदार भाव एवं भय मुक्तता यानी कि भय से मुक्ति का प्रतीक है। भूमि स्पर्श मुद्रा। महात्मा बुद्ध की यह भाव भंगिमा बोध गया में उनके ज्ञान प्राप्ति प्रबोधन का संकेतक है। देखिए प्रबोधन का अर्थ होता है ज्ञान प्राप्ति, उसी का संकेतक है ये भूमि स्पर्श मुद्रा। फिर आता है ज्ञान मुद्रा। महात्मा गुंद महात्मा बुद्ध के अंगूठे के स्पर्श से चक्र के निर्माण और हथेली से सीने को स्पर्श ज्ञान मुद्रा को प्रदर्शित करती है, यानी कि हथेली से जो वो सीने को स्पर्श करते हैं ये ज्ञान मुद्रा को प्रदर्शित करती है। और वरद मुद्रा है पांचवा। यह मुद्रा ऊर्जा की प्राप्ति के लिए पूर्णतः समर्पित होने का गुण सिखाती है। फिर बौद्ध धर्म की लोकप्रियता के कारण क्या है? तो जटिल दार्शनिक वाद विवाद का न होना, लोक भाषा पाली में उपदेश देना, बौद्ध धर्म को राजकीय संरक्षण प्राप्त होना, यानी कि बहुत सारे राजाओं का संरक्षण प्राप्त हुआ, सामाजिक समानता का सिद्धांत, बौद्ध धर्म में वर्ण व्यवस्था को अस्वीकृत किया गया, बौद्ध धर्म का लचीलापन, इसमें मध्यम मार्ग का रास्ता बताया गया था, कोई कठोर नियम नहीं था। समय समय पर बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ, यानी कि चार संगीतियों का आयोजन हुआ। बौद्ध भिक्षु महात्मा बुद्ध के अनुयायियों को दो वर्ग में दो वर्ग में थे, उपासक जो परिवार के साथ रहते थे और भिक्षु जिन्होंने गृह जीवन त्याग कर संन्यासी जीवन अपना लिया था। और हमने ये भी देखा कि दस वर्ष संघ में रहने के बाद इनको भिक्षु का सर्टिफिकेट मिलता था।
एक संगठन के रूप में इकट्ठा रहते थे, जिसे बुद्ध ने संघ कहा, यानी कि जो भिक्षु भिक्षुणी एक संघ के रूप में एक जगह इकट्ठा रहते थे, उसे ही संघ कहा गया। स्त्रियों को भी संघ में प्रवेश करने की अनुमति दी गई। बौद्ध संघ के सदस्यों को समान अधिकार प्राप्त। अनुमति के लिए अनुरोध किसने किया था? तो आनंद ने। बौद्ध धर्म का प्रभाव क्या हुआ? तो आर्थिक क्षेत्र में लोहे के फल वाले हल से खेती करने से अनाजों के पैदावार में वृद्धि हुई तथा व्यापार और सिक्कों के प्रचलन से व्यापारियों और अमीरों को धन संचित करने का मौका मिला। किंतु बौद्ध धर्म ने घोषणा की कि धन संचित नहीं करना चाहिए, क्योंकि धन दरिद्रता, घृणा, क्रूरता और हिंसा की जननी होती है। परिणामतः धन लोलुपता में कमी आई। फिर सामाजिक क्षेत्र में इनका क्या योगदान था? तो बौद्ध धर्म ने स्त्रियों और शूद्रों के लिए अपने द्वार खोलकर समाज पर गहरा प्रभाव जमाया और जिस, जिसने भी बौद्ध धर्म अपनाया उसे हीनता से मुक्ति मिली। देखिए, वैदिक वैदिक काल जो उत्तर वैदिक काल था, यही दो लोग उससे ज़्यादा आहत थे और इनको यहाँ संरक्षण मिला। फिर राजनीतिक क्षेत्र में क्या प्रभाव हुआ? तो जिस शासक ने बौद्ध धर्म स्वीकार किया, चाहे वह समकालीन हो या प्रवर्ती, अपनी नीति में अहिंसा को एक नीति के रूप में लागू किया। जैसे अशोक ने बौद्ध धर्म स्वीकार कर धम्म नीति का अनुसरण किया तथा लंबे समय तक शांति के साथ अपने साम्राज्य पर शासन किया। तो राजनीतिक क्षेत्र में यही हुआ। फिर सांस्कृतिक क्षेत्र में क्या प्रभाव हुए? तो प्राचीन भारत की कला पर बौद्ध धर्म का प्रभाव परिलक्षित हुआ। श्रद्धालु उपासकों ने बुद्ध के जीवन की अनेक घटनाओं का को पत्थर पर उकेरा है। उदाहरण के लिए सांची का स्तूप, भरहुत का स्तूप, सारनाथ तथा कौशाम्बी आदि स्थानों पर। अब अब आखिरी देखते हैं बौद्ध धर्म के पतन के क्या कारण थे। तो बौद्ध धर्म के पतन के निम्नलिखित कारण थे। बौद्ध धर्म ने ब्राह्मणवादी क्रियाकलापों का समावेश हो गया, क्योंकि बुद्ध को ब्राह्मणों ने विष्णु का अवतार मानकर वैष्णव धर्म में समाहित कर दिया, अर्थात बौद्ध धर्म ने अपनी विशिष्ट पहचान खो दी। अब देखिए, जिस ब्राह्मण धर्म, जिस ब्राह्मणों की जो जटिलता थी, उनका उनका जो कर्मकांडीय जटिलता थी, उन्हीं को दबाने के लिए, उनको ही खत्म करने के लिए बौद्ध धर्म आया था। और लास्ट में क्या हुआ कि यही ब्राह्मण की, ब्राह्मण धर्म की जो क्रियाकलाप थी, यही इसमें भी समावेश हो गया। और बहुत सारे लोग जो इनको विष्णु का अवतार मान, मानने लगे, उन्होंने वैष्णव धर्म में इनको समाहित कर दिया। बौद्ध धर्म में कर्मकांडों का प्रारंभ, अनुष्ठान विधान प्रारंभ हो गया। बौद्ध भिक्षुओं का आम लोगों से दूर जाना, पाली भाषा त्याग कर संस्कृत को अपनाना, फिर मौत भट्ट, मौत, बौद्ध मठ एवं बिहार कुरीतियों के केंद्र बन गए। बौद्ध मठों में अत्यधिक धन संचय होने के कारण आक्रमणकारियों का भी शिकार हुआ। यानी कि बौद्ध मठों में इतने सारे धन इकट्ठा हो गए कि आक्रमणकारी वहाँ, चोर डाकू वहाँ आक्रमण करने लगे।
राजकीय संरक्षण का अंत शुंग, कण्व, आंध्र सातवाहन तथा गुप्त वंश के शासकों ने ब्राह्मण धर्म को संरक्षण प्रदान किया, बौद्ध धर्म को नहीं। देखिए, जब अशोक का शासन समाप्त होता है, यानी कि मौर्य साम्राज्य का पतन होता है, तो शुंग वंश, कर्ण वंश, सातवाहन वंश यही सब उभर के आते हैं और इन्होंने जस्ट जैसे ही मौर्य साम्राज्य का पतन होता है, मौर्योत्तर काल आता है, उससे वहाँ से बौद्ध धर्म को संरक्षण देना खत्म हो जाता है। तो ब्राह्मण धर्म को संरक्षण प्रदान होने लगा, इसलिए बौद्ध धर्म कमजोर पड़ गया। शैव धर्म से बौद्ध धर्म की प्रतिद्वंदिता हुई। बंगाल के शैव शासक शशांक ने बोध गया के बोधि वृक्ष को कटवा दिया, यानी कि जो बोधि वृक्ष था, पीपल का वृक्ष, जिसके नीचे बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, उसी को शैव, उसी को बंगाल के जो शासक थे शशांक, उन्होंने कटवा दिया। अब देखिए कुछ समानता और असमानता है बौद्ध एवं जैन धर्म में। तो समानता ये है कि दोनों धर्मों के संस्थापक क्षत्रिय कुल के थे। दोनों धर्मों में वेदों की प्रामाणिकता के प्रति अनास्था, यानी कि वेदों के प्रमाण को नहीं माना गया है, वेदों की जो सर्वोच्चता है उसको नहीं माना गया है। कर्म कांड के फलीभूत होने का निषेध किया गया है। कर्म और पुनर्जन्म दोनों मानते हैं। देखिए कर्म और पुनर्जन्म दोनों ही धर्म के जो उनके अनुयायी हैं वो मानते हैं और जो संस्थापक है वो भी मानते हैं। शूद्र व महिलाओं के द्वारा मोक्ष प्राप्ति की संभावना का विरोध किया गया। फिर असमानता क्या थी? तो बौद्ध निर्वाण इसी जीवन में संभव मानते हैं, जबकि जैन शरीर से मुक्ति के पश्चात इसे संभव मानते हैं। बुद्ध धर्म, बौद्ध धर्म वाले जैसे gautm budhh कहते हैं कि इसी जीवन में संभव है निर्वाण, लेकिन जैन के महावीर मानते हैं कि शरीर से मुक्ति के बाद ये संभव है। बौद्ध मत मुक्ति हेतु मध्यम मार्ग का उपदेश देता है, जबकि जैन धर्म कठोर साधना पर बल देता है। बुद्ध ने जाति प्रथा की कठोर निंदा की है, जबकि महावीर ने नहीं। महावीर ने बुद्ध की अपेक्षा अहिंसा अपरिग्रह पर बल दिया है। मुख्यतः बौद्ध धर्म में पाली तथा जैन धर्म में प्राकृत भाषा का प्रयोग किया गया, यानी कि जब संस्कृत भाषा किसी को समझ में नहीं आ रही थी, जो आम जनता थी, उसके लिए बौद्ध धर्म ने पाली तथा जैन धर्म में प्राकृत भाषा का प्रयोग किया। अब देखिए इसके बाद कुछ और अन्य धर्म है, शैव धर्म, वैष्णव धर्म, शाक्त धर्म, मुस्लिम, इस्लाम धर्म और ईसाई, पारसी, ये जो कुछ और धर्म हैं इनके बारे में हम अगले वीडियो में जानेंगे, क्योंकि इस इस वीडियो में अगर हम इन्हें भी कंप्लीट करें तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। इसलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।